हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं railway group D salary slip. दोस्तों वो सैलरी स्लिप है एक पॉइंट्समैन की। आप जैसे ही रेलवे में as a group D employee join करते हैं तो आपको एक तो ट्रैक मेंटेनर की पोस्ट मिलती है या पॉइंट्समैन की। तो दोस्तों अपन ट्रैक मेंटेनर की तो ऑलरेडी जो सैलरी स्लिप है वो डिस्कस कर चुके हैं, आज अपन पॉइंट्समैन की करेंगे। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट्स रहते हैं जो मेहनत करता है कैंडिडेट्स, उसका मोरल डाउन करते हैं कि ग्रुप डी की भी कोई जॉब रहती है, इतने सारी जो मेहनत करवाते हैं और सैलरी भी कुछ नहीं मिलती। दोस्तों ये वीडियो स्पेशली उन सभी के लिए, आप देखिए रेलवे कितने अच्छे एडवांटेजेस ले रहा है सभी कैंडिडेट्स के लिए जो जुड़ते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी में, स्पेशली रेलवे में। सभी का ड्रीम रहता है कि हमें रेलवे में जॉब सर्व करना है, किसी किसी का अलग रहता है कि हमें अलग फील्ड में जाना है। तो दोस्तों उसी के ऊपर आज का वीडियो है। होप आप सभी को बहुत अच्छा लगे, एक इन्फॉर्मेशन है और कह सकते हैं कि एक सैलरी स्लिप जो आप मेहनत करते हैं पूरा का पूरा एक मंथ और उसके बाद जो आपके हाथ में आउटपुट आता है उसका देख कर आपको कितनी खुशी होती होगी। दोस्तों वही अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों ये देखिए सैलरी स्लिप, आप देख सकते हैं north central railway Agra division, आप देख सकते हैं बिल डेट ये देखिए। और इनकी स्पेशली अपन देख यहाँ से स्टार्ट करते हैं कोने से, सैलरी स्लिप फॉर नवंबर मंथ की है दोस्तों, ये पिछले मंथ के सैलरी स्लिप है इनकी। इनका जो ई एम वी नंबर है वो भी देख सकते हैं आप, इनका नाम क्या है वो भी देख सकते हैं आप। और जय प्रकाश शर्मा जी, इनका डी ओ बी आप देख सकते हैं टेन सेवन नाइनटीन नाइन्टी, उन्नीस सौ नब्बे। और इनका इन्होंने कब ज्वाइन किया है वो भी देख सकते हैं, बीस आठ दो हज़ार उन्नीस को। और फिर उसके बाद दोस्तों इनका जो रिटायरमेंट का जो पीरियड है वो देख सकते हैं आप, thirty one seven two thousand fifty eight. इनका PAN card number, Aadhaar card number, station कौन सा आता है और किस डिपार्टमेंट में है ये ऑपरेटिंग, वो भी आप सब देख सकते हैं। अब थोड़ी सी सैलरी स्लिप के बारे में बात कर लेते हैं। ये किस पोस्ट पे, डेजिग्नेशन पे है, वो है पॉइंट्समैन बी। इनका जो लेवल है वो आप देख सकते हैं फर्स्ट बेसिक पे इनको अठारह हज़ार प्रोवाइड मिलता है। ड्यूटी पूरे तीस के तीस दिन की है इन्होंने। और इनका जो इंक्रीमेंट का डेट है, मतलब इनकी जो सैलरी में इनको बढ़कर और अच्छे जो अलाउंसेस है वो ऐड होके मिलेंगे, तो वो है एक सात दो हज़ार बीस में। आप देख सकते हैं कि एक ही साल बाद इंक्रीमेंट भी होना शुरू हो जाता है। अर्निंग का अब इन्होंने जो क्लासिफिकेशन कर रखा है, पे इनका अठारह हज़ार रुपये है, डी ए इनका तीन हज़ार साठ रुपये है, एच आर ए इनका छत्तीस सौ रुपये है, ट्रेन अलाउंसेज या ट्रांजेक्शन जो भी रहते हैं वो करते हैं तो उसका एक हज़ार तिरपन रुपये है, एन डी ए इनका तीन सौ सोलह रुपये है। अब इसमें से डिडक्शन आप देख सकते हैं, डिडक्शन होता है इनका एन पी एस टी इक्कीस सौ रुपये और फिर जो सी जी I S वो होता है नौ रुपये।
टोटल डिडक्शंस हो गया है। इनको आ, किस बिहाफ पर दोस्तों आपको पता है कि सैलरी स्लिप मिलती है और जो आपका पूरा का पूरा अमाउंट है वो ऑनलाइन ही आपके खाते में चला जाता है, आपके पास मैसेज आ जाता है। दोस्तों इनका आप बैंक देख सकते हैं, S B I Agra Uttar Pradesh, account number, pay mode दोस्तों बैंकिंग, I F C code और ये सब पूरा का पूरा दे रखा है अच्छे तरीके से। अब अपन देखते हैं इनको कि जो ग्रॉस पे है वो कितना मिलता है। टोटल दोस्तों आप देख सकते हैं इनको ग्रॉस पे जो है छब्बीस हज़ार उनतीस रुपये इन्होंने ज्वाइनिंग किया है। ज्वाइनिंग के बाद दोस्तों हो सकता है कि इन्हें ज्वाइनिंग थोड़ी लेट मिली हो, पर दोस्तों स्टार्टिंग में जब आप जाते हैं और अप्रॉक्सीमेटली twenty five thousand, twenty six thousand आपके हैंड में मिलना, आप सभी जानते हैं कि कितनी अच्छी बात है ये। और इनके ग्रॉस डिडक्शन दोस्तों जो पूरा का पूरा इनका डिडक्शन दो हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये का कटा है और फिर उसके बाद नेट पे इनको तेईस हज़ार नौ सौ चौदह रुपये मिले हैं। अप्रॉक्सीमेटली इनको चौबीस हज़ार रुपये चौबीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिल रही है। धीरे धीरे बढ़ेगी ये। और दोस्तों अगले साल one seven two thousand twenty, अगले साल में सातवें महीने पे इनको अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों तीस हज़ार रुपये मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट दोस्तों आप सभी जानते हैं, उसके साथ इनके जो अलाउंसेस हैं रहने के और वो दोस्तों वो भी धीरे धीरे बढ़ते ही जाते हैं। और नीचे यहाँ पर नोट लिखा हुआ है, आप नोट तो अच्छे तरीके से जानते हैं कि सभी को एडवाइस दी जाती है कि ये कोई भी किसी के साथ शेयर ना करें, बट इन कैंडिडेट्स ने अपने साथ शेयर किया तो मुझे लगा कि मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं यूट्यूब पर उनको बताना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, इसीलिए मैंने आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर की। होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। दोस्तों कोई भी जॉब छोटी बड़ी नहीं होती है। मैं बहुत सारे वीडियोस देखता हूँ यूट्यूब पर, उसमें कहते हैं कि ग्रुप डी भी की, की कोई जॉब रहती है क्या, उसमें पटरियाँ ठीक करनी पड़ती है और ये गेट्समैन। दोस्तों होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। आपका जो मोरल डाउन हो रहा था इसके कारण वो थोड़ा सा बूस्टअप हो और आप एनटीपीसी और जो ग्रुप डी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई से अदर पोस्ट के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो दोस्तों वो करते रहिए। All the very best and hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आए। मैं ये नहीं कहूँगा चैनल को लाइक करो, कमेंट करो, ज़्यादा शेयर करो, बिल्कुल भी नहीं। फ्रेंड्स आप सभी को पता है ये मैंने चैनल स्पेशली आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बनाया गया है। अगर वो इन्फॉर्मेशन हेल्प आपको मिल जाती है, आप तक प्रोवाइड हो जाती है, that is enough for me. तो thank you so so much दोस्तों, अपना खुद का ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।